मैं अभी अबैसावन जी के पास कंट्रोल शिफ्ट करता हूं ताकि वो आपको फोटो एडिटिंग के बारे मज़ते हैं तो दोष्टो प्रीवेडिंग एडिट करते किसके लिए है मुझे ज़रा को में डालक्स में डालिए प्रीवेडिंग एडिट क्यों करना चाहिए प्रीवेडिंग लेट आरे तब तक oystersant ले रहा हूं तो मुझे लगता है किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी तो प्रिवेडिंग एडिट आप कॉमेंट बॉक्स में डाल दीजे किस लिए करना चाहिए हर एक का अपना अपना जो ओपिनियन है उसके बारे में आप अगर बता सकते हैं तो मेरे लिए काफी आसान होगा आपको समझाने के लिए प्रिवेडिंग एडिट फोटोशॉप में करते क्यूं है या प्रिवेडिंग एडिट हम लोग करना क्यूं चाहिए अरुप बोज गूड इविनिंग सर राच्चु रिबॉर एफ और कलर करेक्शन सेकंड चीज और किसी को कोई यह है या मैं सेशन चालू करूं क्योंकि बाद में मुझे यह कॉमेंट्स दिखेंगे नहीं इसके लिए तो एक्शुली देखा जाएगा प्रिवेडिंग फोटो निकालते क्यूं है बिकॉज मेरे हिसाब से यानि क्योंकि हाँ आभी सेवन सेलफी क्रेशन हाए सतीच पेड़ने कर इट विल लुक डाइनामिक यस फॉर मिक्सिंग यस तो हर एक का अपना अपना राच्चुरी जी बोर रहे है कि फॉर मिक्सिंग तो मेरा कहना है कि रेग्यूलर्ली जो इमे एडिटर के पास भीजी है उसमें जो ब्लेमिशेस रहते हैं या खराबी रहते हैं वह निकाल के वह एक्स्टर ओर्डिनरी बनाए एक्चुली प्रिवेडिंग करते ही इसलिए है के के स्टुडियो उमर पाड़ा यस फोटो अच्छा दिखने के लिए वह तो डेफिनेटल प्रिवेडिंग फोटो निकालने के निकालने का जो कॉंसेप्ट है तो आप देखोगे कि हर एक इसमें हर एक अपना विदाउट एडिटिंग नो बेस्ट विजिबिलिटी आरोप सब्स जी बोर रहे हैं यस डेट इस टू दूसरी चीज है कि मैं बोलना चाहता हूं कि प् जैसे हम लोग पिच्टर देखने जाते हैं तो हम लोगों को लगता है कि हम हेरो है और है और हम लोग हिसाब में बिहेव करते हैं तो जो पोस्टर है वैसा पोस्टर अगर बने प्रिवेडिंग का तो किसको पसंद्ध नहीं आएगा हर एक बंदा चाहेगा कि ऐसा ही मेरा हो इसके लिए कुछ manipulation की चीज़े सिखनी जरूरी है मैंने जैसे थोड़ी देर पहले आपको शेर किया ता screen जिसमें मैंने सिर्फ technical और टेकनिकली डाला है क्योंकि टेकनिकली जरूरी है टेकनिकल समझना Photoshop में काफी कीज है काफी चीज़े है समझना यस संजय मिश्री जी क्रेटिव न्यू लोग अनोब बोच जी बराबर बोर रहे creativity संदिप चावान best creativity यस definitely तो मैं screen share करूंगा और आपको मेरे हिसाब से यानि हर एक का अपना अपना हिसाब है मेरे हिसाब से इसमें क्या क्या करना चाहिए मैं screen share कर रहा हूं बराबर यह Photoshop में मैंने निकाला हुआ एक फोटो है एक्चुली यह pre-wedding का नहीं है यह हमारा राही AMJ करके channel है उसके लिए मैंने यह फोटो निकाला था उसका cover pad के लिए तो अभी इसमें क्या है अगर आप देखोगे इसमें क्या क्या नहीं चीज़े गलत है कि यह जो दिख रहा है यह गलत है फिर यह जो दिख रहा है यह गलत है फिर यह जो यह This है वह गलत है तो यहाँ पर जो हॉइए है वो भी गलत है तो यह कैसे निकला जाए मैं एक म no मिल अलेकनोल लेने के बाद मैं यहां तक यह है वह तक लेके आता हूं और खीए ओर एक और कंटेन्ट वे ले रहा है फिर से मैं यहां पर क्लिक करता हूं कि यहां पर निकालने की कोशिच कर रहा हूं यह पूरा यह जो रॉड बचा हुआ है shift F 5 मैंने दबाया तो मैं क्या कर रहा हूं कि blamish जो है वो निकालने के कोशिच कर रहा हूं मैं control 0 दबाता हूं control D दबाता हूं आप देख सकते हो मैं पूरा का पूरा रॉड निकल दिया तो यह कोई बड़ी बात नहीं है आज के तारीक में फिर क्या है मुझे यह भी निकलना पड़ेगा काफी अच्छा दिखने के लिए तो मैं क्या कर रहा हूं इसके बाजू से पूरा इसको घुमा रहा हूं बराबरे शिफ्ट दबा रहा हूं content aware आ गया और मैंने यहां पर ओके दबाया बाकी काम तो वही कर देता है अभी यहां पर क्या होता है regularly लोग यह समझे नहीं है अगर समझो मैंने इसके बाजू से पूरा ऐसा बाजू से लिया और मैं यहां पर ऐसा करके shift fi दबाता हूं तो देखे क्या होता है कुछ portion blue color का यहां पर transfer हो जाएगा यह देखे दिखा आपको यहां पर कुछ portion आ गया तो मुझे क्या करना है फिर से इसको पकड़ना है और shift fi दबाना है तो यह देखे पूरे blemishes जो हमने हमारे पास थे पूरे के पूरे निकल गए फिर क्या अभी इसमें और क्या कर सकत है चलो फोटो तो अच्छा हो गया फिर हमें क्या करना चाहिए तो मैं दो मिनिट के लिए stop sharing करता हूं कि यह blemishes तो मैं यह जो खराबी थी वह तो मैंने निकाल दी फिर उसके बाद क्या करना चाहिए तो sky replace का एक option आता है मैं stop sharing करता हूं तो आपको दिखाई दूंगा मैं तो यहां पर क्या कर सकते और तो color enhance कर सकते सबसे important चीज है फिर आप जैसे मैंने बोला sky replacement कर सकते काफी अच्छा sky डाल सकते वहां पर color enhance कर सकते यहां पर अगर फिर से मैं screen share करना चाहता हूं कि जो लड़का और लड़की है वह bright दिखना काफी जरूरी है क्योंकि वही तो चाहिए बाकी चीज दिखी नहीं दिखी एंबियंस दिखना चाहिए क्योंकि लोगों ने खर्चा किया है फिर से मैं screen share करूंगा तो आप देख सकते हैं मैंने यहां की जो blemish HD मैं फिर से f12 दबाता हूं यह देखे यह जो blemish HD वो निकाल दी अभी क्या करना है तो मुझे यहां पर जो यह है यहां पर जो sky दीख नहीं रहा है वहां पर sky replace करना है तो filter में आके या edit मे sky replacement का option दिया हुआ है sky replacement में आपको जैसा चाहिए वैसा sky आप वहां पर डाल सकते within second यह भी कोई बड़ी बात नहीं यह भी कोई भी कर सकता है इसमें कोई बड़ी यह है नहीं तो मुझे यह नहीं चाहिए मैं थोड़ा सा और bluish color का मुझे sky चाहिए तो मैं वह ले सकता हूं मुझे जो sky पसंद ह वह type का मैं sky यहां पर select कर सकता हूं तो चलो यह sky मुझे अच्छा लग रहा है तो मैं ने यह डाल दिया और इसको यह देखे यहां पर आपको काफी चीज़े आती है यहां पर sunset के भी कुछ pictures है उसमें से भी आप ले सकते हो तो आपको जो अच्छा लगता है वह चीज आप आप वहां पर ले सकते हो तो मुझे यह ठीक लग रहा है यहां पर यहां पर new layer नहीं कर रहा हूं मैं duplicate layer पर मुझे चाहिए करके मैं इसको duplicate layer पर ड अपर जो नीचे की layer है यहाँ पर और यहाँ पर आपको यहाँ पर एटोमेटिक स्काय रिप्लेस हुआ दिखेगा दूसरी चीज क्या है लड़का और लड़की अच्छा दिखने चाहिए अभी यह मुझे पता नहीं था कि सर आएंगे या नहीं आएंगे इसके लिए मैं तो प्रिपेर नहीं था त तो मैं यहाँ पर मैंने रौ नहीं लिए तो फिल्टर में आके मैं कैमेरा रौ फिल्टर कोलता हूँ अभी यह देखे कैमेरा रौ फिल्टर कोला और कैमेरा रौ फिल्टर में बहुत सारी चीज़े हम लोग कर सकते जैसे कल इन्होंने लाइट रूम में बताया था वैसे मै green enhance कर सकता हूँ, तो यह कहां पर होता है, तो मैं basic में नहीं जाता हूँ, यह देखे, मैं यह कव में भी जाने की जरूतने, मुझे color mixer पर जाना है, मुझे क्या करना है, यह जो green है, उसमें, उसका saturation मुझे समझो बढ़ाना है, तो मैं green में जाता हूँ, और यहां पर हलका सा saturation, देखें, काफी बढ़िया इमेज दीख रही है, और और क्या कर सकता हूँ, मैं थोड़ा ब्लु भी एन्हांस करना चाहिए, मुझे तो इसको मैं थोड़ा देखिए, आप उपर दीख रहे हैं आपको, उपर दीखें, मैं जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पर जैसे मैंने पर ब्लू एन्हांस किया, तभी आपको ब्लू एन्हांस, जे दीखें, मैं ब्लू कम करता हूँ, यहाँ पर आप ब्लु डाल सकते हो, इस तरीके से, फिर आप यहाँ पर पर पर्पल भी आड या कम कर सकتे हैं, आप इसके वी launching कर सकते हैं, यानि ब्लू का जो यू है, वो देखे मैं थोड़ा सा अलग कलर पे भी लेकर जा सकता हूं मुझे जो पसंद आता है वो कलर मैं रख सकता हूं यहां तक आपको समझा रहेगा दूसरी चीज़ है कि कलर ग्रेडिंग में बहुत अच्छी तरह से कर सकता हूं लेकिन उसके पहले मैं थोड़ी सी बेसिक की बात करूंगा कि इसमें करते समय क्या-क्या precaution करनी है और इक च्छी अच्छी दिखेगी तो यहां पर अगर मुझे brightness exposure बढ़ाना है तो मैं यहां से exposure बढ़ा सकता हूँ लेकिन मुझे exposure नहीं बढ़ाना है मुझे सिर्फ यह कपल का ही exposure बढ़ाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा तो यहां पर अगर आप आते हो यहां पर इसको पता नहीं है यहां पर दो सरकल आए हुए देखाए दे रहा है आपको दो सरकल है तो यह दो सरकल क्या करते वह पर समझ लेते थोड़े से इसमें इसको मैं जूम कर रहा हूं और मैं इसको यहां पर समझो मैंने exposure यहां इसको सबको reset कर दिया मैंने और सिर्फ exposure बढ़ाया और मैं यहां पर कर रहा हूं तो देखंए यहां पर अंदर यह नहीं हो रहा है přिATION मैंने यहां पर किया अभी भार भी हो रहा है बराब्स फिरा कर देता हूं अधर ही चाहिए तो मुसह क्या करना पड़ेगा मास्क आुप्चिन अपते कि अभी मास्क में आपको दिखाई देगा तो मास्क करता हूं कि हमें क्या कि करना है उटव मास्क जो हैं करना यह वह agree क्या होता है समझ्ण मुझे बाहर की चीज़ करनी है समझो यह exposure मैंने जादा बढ़ा दिया बराबर है यह मैं delete कर देता हूं अगर मुझे यह जो है exposure मैंने बाहर बढ़ा दिया लेकिन मुझे अंदर नहीं करना है तो मैं देखे यहां यह जो सरकल है दो सरकल दिख रहे आपको उसको अगर मैं इसको घुमा रहा हूं तो क्या हो रहा है बाहर की तरफ हो रहा है सरकल के बाहर की तरफ आपको brightness बढ़ते समझ दिख रहा है, समझ मैं आपको, मैं फिर से इसको click करके delete करता हूँ, तो मुझे अंदर की तरफ करना है, तो मुझे ये संबालना है कि ये चीज इसके बाहर ना जाए, यानि ये जो circle है, दो circle दिख रहे हैं आपको, मैं फिर से बढ़ा करके दिखाता तो ये circle और ये circle जो दो circle है, उसके बीच में मुझे वो brightness रखना है, मैं इसको क्या करता हूँ, छोटा हलका करता हूँ, छोटा कर देता हूँ, और मैं ये brightness देखे, मैं बढ़ा रहा हूँ, अभी ये brightness तो काफी heavy है, बराबर हैं, तो मैं इसको यहां से set कर सकता हूँ, ये मुझे जितना brightness चाहिए, उतना ही मैं set कर सकता हूँ, मुझे क्या करना है यहां पर, ये देखे, मैं सिर्फ और सिर्फ किस पर गुमा रहा हूँ, चेहरे पर गुमा रहा हूँ, और मैंने क्या किया है, दूसरा जो circle है, वो वैसे के वैसे रखा है, बराबर है, यहां पर मैं यानि मुझे brightness चाहिए, saturation चाहिए, जो भी चीज़े चाहिए, वो मैं चाहिए उतने time पर बढ़ा सकता हूँ, यहां उसके, इसमें, पैंड में अगर मुझे करना है, तो मैं फिर से new दबाता हूँ, आपको समझने के लिए, और ये थोड़ा बढ़ा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं, मैंने यहां पर बढ़ा दिया है, आपको दिख रहा है, मैंने यह second लिया है, third time लिया है, तो मैं सिर्फ उसका जो यह है, उसका brightness बढ़ा रहा हूँ, किसका, उसका जो shirt है, उसका brightness बढ़ा रहा हूँ, आप देख सकते हैं, यहां पर, आप देख सकते हूँ, मुझे जहाँ जहाँ चाहिए वहाँ वहाँ मैं ब्राइटनेस बढ़ा सकता हूँ तो दोस्तों यह जो चीज मैंने अभी बताई है क्या आपको समझ में आए मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ स्टॉप सेरिंग करता हूँ अगर किसको समझ में नहीं आई तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हां अमिद पातिल जी कामेरा रॉइडिट ही चालूए क्योंकि मेरे पास एक्चुली जेपैक थी नहीं तो मैं काफी अच्छी तरह से आपको कैमेरा रॉइडिट था क्योंकि वीजय गवई सर सोड़ा सा लेट आ रहे इसके ल रहिना चाहिए जूसरा सरकल्ष के बाहर रहिना चाहिए तो क्या होगा समझो मैं सके हिला रहा हूं तो यह सरकल तो मेरा फेस पर ही ब्राइटनेस भड़ेगा तो यह चीज किसको समझि नहीं है फिर से मैं दुबारा बता सकता हूं किसी को समझि नहीं है मैंने the auto iOS IT on the सब को समझ में आया जानते यहां बोर रहें और किस को नहीं आया वह भी बता दी जैको फिर से दुबारा दिखा देता हूं काफी आसान चीज है और एक्शुली ना फोटोशॉप सबको डिफिगर्ड लगता है क्योंकि वो चीजे जानते नहीं सतीश पेडने कर जी बोर रहे हैं नाइस सर यू आर मास्टर सिन फोटोशॉप थैंक्यू सतीश सर लेकिन किसको पता नहीं होगा वो ना करके डाले पता समझा रहेगा तो आप आकर के डालिए प्लीज रिपीट सुमनात कोड़ेजी बोर रहे हैं प्लीज रिपीट सी के मैं फिर से एक बार दिखाता हूं सर क्या अप कलर रिप्लेस्मेंट सिखा सकते आरे बिलकुल सिखा सकता हूं आप जो ब इसमें पहले क्या गिया आपको पता है कि पहले यहां पर बार्स थे shift fi दबा के content aware से फिर मैंने पूरे बार्स निकाल दीए फिर मैंने इसकी duplicate की थी, मैं यह duplicate delete कर देता हूं फिर एक बार repeat करता हूं Ctrl J दबाया Ctrl J for duplicate तो मैंने इसकी duplicate बनाई मुझे क्या करना है filter में जाके camera raw filter खोलना है camera raw filter camera raw filter खोलने के पहले मैंने sky replace की थी मैं cancel दबाता हूं मैं एक बार फिर से sky replace कर देता हूं यह देखिए यहां पर edit में sky replacement tool है यह मैंने ली थी और मैं यहां पर okay दबाता हूं मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया duplicate layer और रेड़ी बनाई है duplicate layer पर sky replace हुआ है यहां इसमें sky नहीं है यहां पर sky आ गया इसके बाद फिर मैंने क्या बताया कि filter में जाके camera raw filter में आना है actually raw file होनी चाहिए लेकिन मैं jpeg पर ही आपको दिखा रहा हूं फिर मैंने यहां पर आपको बताया कि यहां से exposure change होता है लेकिन मुझे यहां पर कुछ भी करना नहीं है यानि मुझे यह जो image है मुझे as it is बढ़िया लग रही है बराबर है तो मुझे क्या करना है मैंने आपको बताया यहां पर क्या है adjustment brush है बराबर है adjustment brush में auto mask हमेशा on नहीं होता है तो उसको on कर दीजिए density मैंने 100 लगी है flow थोड़ा सा कम की है around 50 के दर्मयान रखा है फिदर मैंने 100% रखे और brush की size है वह आप आपके हिसाब से रख सकते इसमें मैं zoom करके इसमें मैं देखिए यहां पर आपको दो circle दिख रहे हैं दिख रहे हैं सबको तो यह जो दो circle है उसका अंदर का पार्ट आपके face पर होना चाहिए और बाहर का पार बैगराउंड पर होना चाहिए यह चीज सिर्फ ध्यान में रखनी है जो कि काफी important है मैं फिर से इसको छोटा कर देता हूं आपको करके दिखाता हूं मैं यह zoom करता हूं image इसका brightness तोड़ा सा यहां पर exposure बड़ा है और मैं कर रहा हूं इसको bright कर रहा हूं दिख रहा है लेकिन बाहर कि दर हो रहा है गया इसके बाहर नहीं कर रहा हूं मैं चौँयार चीज आपको समझी रहेगे मैं चोटा biss और मैं थोड़ा सा इसका brightness बढ़ा देता हूँ, अभी अंदर के लिए तो कोई डिक्कत ही नहीं है, अंदर में तो perfect हो जाएगा, मुझे इसका t-shirt दिक नहीं रहा था, इसके लिए इसका t-shirt को मैं पूरा bright कर देता हूँ, यह देखिए, आपको समझ में आता रहेगा, मैंने यह bright कर दिया, जहां जहां darkness था, वो पूरा bright कर दिया, तो यहां तक चीज समझे रहेगी, यह pant जहां पर मुझे लग रहा है, नहीं, थोड़ा brightness चाहिए, तो वो brightness मैंने कर दिया, यह दिखिए, तो यह bracket की चीज आपको समझी रहेगी, दूसरी चीज है कि मुझे यहां पर भी कुछ दिखाई नहीं दे रहे, तो मैं यहां पर brightness नहीं चाहिए मुझे लेकिन यहां पर detail चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं new brush लेता हूँ, यहां पर ही, यह देखिए, मैंने new brush लिया, और मुझे क्या करना है, मुझे इसमें क्या करना था, थोड़ा सा sharpness बढ़ मैं यहां से reset कर सकता हूँ, सब reset किये, फिर मैं sharpness पर आया, sharpness थोड़ा सा अलका सा बढ़ाया, और इसका जो dress है, उसका sharpness मुझे काफी अच्छा चाहिए था, तो मैं ने वहां पर sharpness बढ़ा दिया, similarly मुझे इसका भी थोड़ा सा sharpness चाहिए, hair थोड़ी से blur दिख रहे, त sharpness बढ़ा सकता हूँ, तो आपको ये चीज़ समझ में आही रहेगी, फिर मैं फिर से new लेता हूँ, और यहां पर उपर आके इसको reset करता हूँ, मुझे face में थोड़ा सा light चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, exposure हलका सा बढ़ा दूँगा, बराबरे मैं इसको थोड़ा चोटा करता हूँ, और जहां जहां मुझे चाहिए, वहाँ वहाँ मैं वह brightness एड़ करता हूँ, यह देखें, मैं बढ़िया से उनके face bright कर दिये, बराबरे, यहां पर भी मुझे थोड़ा brightness चाहिए, फिर उसके legs में भी brightness चाहिए, तो मैं ने वह bright कर दिये, उसके हाथ में भी, एक मैं इसके बाहर नहीं जा रहा हूं यानि सरकल मैंने ऐसा सेट किया है कि मुझे अभी आप मैं ओके दबाता हूं आप देख सकते हो इमेज में देखिए ब्राइटनेस बढ़ गया है यह देखिए प्रिविएस इमेज यह बाद में की हुई इमेज तो जो लड़का लड़की ह वह काफी खिलके आए तो यह दो बहुत जनों को पता नहीं होता है कि यह कैसे करें ब्राइटनेस कैसे बढ़ा है मैं इसके वज़ा से हाइलाइट भी बढ़िया तरीके से दे सकता हूं काफी चीजे मैं अगर समझो मुझे हाइलाइट देनी है मैं थोड़ा सा स्टॉप श दकाई यसा क्रेशन पहले हम लोगों को बढ़ाना है तो थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा दीजिया आप उसको आगे यानि आगे चलके और भी बढ़ा कर सकते और और भी छोटा कर सकते तो यह चीज आफी आसान है तो यानिए जैसे मैंने अभी देखे रीसेट किया था वहाँ पर मैंने reset किया और reset करने के बाद action कैसे करते है Photoshop में यह भी काफी आसान question है मैं इसके बारे में थोड़े देर के बाद बताता हूं जो हम लोग regularly skin smoothening का जो action बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं वो काफी आसान है लेकिन बहुत जनों को तकलिप हो जाती है कि आरे यह कैसे ब फोटोशॉप के मेरे वीडियो काफी फेमस भी हुए किसी किसी को चार चार पांच पांच एजर भी है तो आप जरूर देखिए और किसी का अभी अभी तक की जो बात मैंने आपको समझाई है वह सब के दिमाग में आ गई है यहने वह जो दो सरकल का जो example दिया था आपको तो सब को वह चीज समझ में आई अगर आप comment box में नहीं डालेंगे तो मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है ना रेक्यूलरली क्या होता है वर्शॉप में हो या यहां पर हो तो सामने आदमी लोग दिखते यहां पर कोई दिखाई नहीं दे रहा है तो आप अगर comment box में डालेंगे कि जो चीज महिना भी समझाई वो सब के दिमाग में आई क्या या सामित पाटिल सर को समझ में आया शित हां निहार कुलकरणी का question है कि सर फोटोशॉप या लाइट रूम कौन सा यूज करना चाहिए लाइट रूम हम लोग 90% जो है वह लाइट रूम यूज करते हैं क्योंकि color correction का जो काम है समझो वेडिंग का काम है मैं वेडिंग फोटोग्राफर हूं तो वेडिंग का color correction है व फोटो निकार रहे है लाइटिंग एक है पोजिशन एक है और फोटो निकार रहे है वीदी के दस दस फोटो एक ही पोजिशन पर होते तो जैसे कल महिंदर सर ने बताया कि copy करके paste करना है तो वह चीज़ मैं एंड का session मेरा यह लाइट रूम का तो उसमें कुछ चीजे मैं बताने वाला हूँ यस सबको समझ में आया है तो यहां तक मेरे हिसाब से किसी को दिकत नहीं तो इसको आम लोग extraordinary image कैसे बनाते हैं वह समझने के लिए हम लोग यह सब कर रहे है फिर से मैं share करता हूं screen अगर किसी को कुछी भी दिकत हो मैं जो समझा रहा हूं आपको समझ मे नहीं आता है तो definitely you can make comment in comment section तो मुझे काफी अच्छा रहेगा तो मैं screen share करता हूं फिर से तो अभी तक आपको समझ में आया मैंने क्या किया कि यह image में जो यह image है उसमें से इनका जो skin दिखनी रही थी वह मैंने bright की अगर समझे मुझे लगता है कि और bright करनी चाहिए तो मैं क्या करूंगा filter में जाके camera raw filter में आता हूं जैसा मैंने पहले बताया कि मैंने क्या किया था कि मुझे adjustment brush में आया मैं जानबुच कर कर रहा हूं यह किसी को समझा नहीं रहेगा तो यहां पर brightness मैंने 0.55 से बढ़ाया है मुझे अगर लगता है नहीं नहीं थोड़ा सा और bright चाहिए तो मैं यह bright कर रहा हूं आपको समझने क के लिए और अच्छा रहेगा तो अभी क्या है खिल के आगे ना वह दोनों जो है याने जो ब्राइड एन गुरूम के जिनका प्रिवेडिंग है वो खिल के आने जरूरी है अभी देखिए इसका हाथ जो है वो काफी बढ़िया नहीं लग रहा है क्योंकि उसका brightness यह comparison में क जालो हो गया तो आपको एकदम आसान तरीके से मैं समझा रहा हूं और मैं यहां पर मुझे जो यह था वाइबरंस था याने मैं फिर से नॉर्मल पर आता हूं यहां पर मुझे क्या करना है saturation को आत नहीं लगाना है मैं वाइबरंस बढ़ा देता हूं तो डाल का सा यह कि यहां पर effects है effects में भी आप थोड़ा सा मुझे ग्रेनी पसंदे तो मैं देख लीजे यहां पर ग्रेंस बिल्कुल नहीं है तो मुझे थोड़ा ग्रेंड आड़ कर रहा हूं फिर दूसरी चीज है कि मुझे इसमें विगनेटिंग चाहिए विगनेटिंग यहने क्या आप पर मुझे कोई यह नही दिख रहा है यहने बाजू में से ऐसे कोई आ रही है एसा दिखने ही रहा तो मैं यह समझाने की जरूत नहीं समझता इसमें पिर कलर मिकsorry में भी जैसे आपको जो इसमें फर जो पहले बता तो मैं इसको करता हूँ इसके बाद की जो टेक्निक वह काफी आसान है और आपको समझने के लिए भी बहुत बढ़िया है तो अभी इसमें मुझे मेरा फोकस किस पर होना चाहिए तो जो कपल है उन पर फोकस होना चाहिए यानि मुझे बची हुई चीज अगर धुंदली भी रहेगी तो मैं क्या करता हूँ यहां पर आता हूँ मैं जैसे बोला मैंने यहां पर रिमू बैगराउंड का उप्शनने ब्राबर यह है कि देख सकते और 2 मिनित में कुझ नहineं नहीं रही तो मैं यहां पर बाकिक लियार ऑफ कर देता हूँ यह और यह लिह आपको दिखा ब्लर करनी थी, इसके लिए मैंने ये चीज किया है, और मैं इसको duplicate करता हूँ, नीचे का जो mask है, उसको मैं delete करता हूँ, यानि क्या किया मैंने, आप समझ लीजे, ये मैंने mask बनाया पहला इसका, इसमें mask में क्या है, मैं all डबा के अगर इसको click करता हूँ, तो मुझे यही च रख नहीं डिखता है, लेकिन जब मैं इस पर आता हूँ, filter में आता हूँ, blur में आता हूँ, और इसको gaussian blur देता हूँ, जान बुचकर मैं gaussian blur ज़्यादा दे रहा हूँ, आपको समझने के लिए, तो ये चीज क्या natural लग रही है, ये क्या, तो बिल्कुल नहीं, तो मैं यह यहां पर okay दबा देता हूँ, आपको समझने के लिए, फिर मैं यहां पर आता हूँ, एक इसको mask apply कर देता हूँ, आपको समझ में आया है, mask invert जैसे किया, वैसे आपको क्या दिखाए दे रहा है, तो ये चीज जो है, वो गायफ हो गई, तो यहां जहां जहां चाहिए, वहा और इसमें यह जो mask है, delete layer mask करता हूँ, तो देखे, यह original चीज जैसे के वैसे है, और मैंने नीचे क्या किया है, नीचे blur किया है, यह समझ में आपको, यह देखे, यह layer blur वाला layer है, मैं इसको disable करता हूँ, यह layer जो है, यह blur वाला layer है, यह sharp वाला layer है, बराबर है, लेकिन मैं अगर इसमें इसको mask देता हूँ, इसको mask देता हूँ, और इसमें से कोई जो भी portion है, मुझे थोड़ा सा blur दिखाना है, तो मुझे यह चीजे blur दिखानी थी, बराबर है, मैं यहाँ पर X दबाता हूँ, black लेता हूँ, देखे, मैंने क्या किया, यहाँ से मैं कुछ चीजे blur कर रहा हूँ, जैसे काफी अच्छा दिखना चाहिए ना अपने को, तो वह चीजे मैं blur करने के कोशिश कर रहा हूँ, यह देखे, यह मुझे यह जो portion था, उसमें से कुछ चीजे blur करनी थी, देखे, काफी बढ़िया effect दिख रहा है, यानि जैसा ऐसा लग रहा है, यह जान तो सुनिल कोरगावजर जी नमसे, महाराष्टर संग, महाराष्टर राज्य शिकर असोशेचन करोन, थैंक यू वेरे मच सर, तो यह चीजे जो अभी मैंने समझाई, तो क्या आपको समझ में आई, मैंने तीन लेयर इसके बनाए थे, एक लेयर में कटिंग है, एक लेयर ब बराबर है, मैंने क्या चाहा कि वो पत्ते थोड़े से बलर होने चाहिए, इसके लिए मैंने काफी, यहने आपको समझाने के लिए मैंने वह चीज की, तो क्या आपको यह चीज समझ में आई, मैंने क्या किया है, कॉमेंट बॉक्स में डालिए, क्योंकि वह ज़रूरी है, पिर मैं आगे चला जाता हूं, ओके थिरू इंडिया, यस, आपको समझ में आई, थैंक्यू वेरी मॉच, और बाकी लोगों को, अमीत पाटिल को भी समझ में आई, यस, थैंक्यू, और किसी को समझ में नहीं आई रहेगी, तो भी बताए, सवरब तिवारे जी, यस, थैंक्य तो काफी आसान तरीके से मैं समझा रहा हूं, हेलो सर, पावन फ्रोम कोला, हाँ, पावन माने जी, वेलकम, वेलकम, कोलापूर से है, रूप दर्शन स्टुडियो, बेसल, यस, किर्थी ककाया, यस, थैंक्यू, तो मेरे इसाब से सब को ये चीज समल, आरूप बोस, यस, व विजय भाई, अलवाडिया, यस, सब को चीजे समझ में आई है, तो मैं आगे चलता हूं, यहाँ पर मैं शेयर स्क्रीन करता हूं, और मैं फिर से फोटोशॉप चुका है, तो आपको समझ में आई रहेगे, मैंने बेसिक इमेज ली थी, यह वाली, यह देखे, यह बेसिक इमेज है, इसके बाद मैंने इसको इस तरीके से डाला है, तो देखो, कितना सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूं, कि कितना ब पीदि इसके बाद आप सब्सक्रीट क्या आप एक तो आप अगर यहां पर देखिए, काफी चिज़े लिखे है, overlay है, stroke है, emboss है, pattern overlay है, color overlay है, drop shadow है, देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर काफी चिज़े दिए, तो इसमें से मैं चाउनल mixer प्याता हूं, देखिए, चाउनल mixer यहाँ आ गया, और चाउनल 1000 मिक्सर में मैं जो भी चीजे चाहीए, यह यहां पर जो भी चीजे चाहिए यहां से डाल सकता हूं कि यहां ब्ल्यू फिल्टर है ब्लाक किंटर है फैसे काफी और मैं यहां पर अगर आप देखोगे आउट-फूट भी अलग अलग तरीके से आप इसको बना सकते तो यह आपके हिसाब से मैं यह default में लाता हूं फिर यहां से यह channel mixer में मुझे समझो red कम करना है यह देखिए मैं क्या कर रहा हूं red थोड़ा सा बिल्कुल हलका कम देता हूं green अगर मुझे कम चाहिए तो यह देखिए अलग feel आ रहा है उसमें अगर आप ठीक तरह से देखते ह हूं तो इसमें मैं अलग feel आ रहा हूं यानि वह जो image है और रेड़ी इनहांस है फिर constant में आप देखिए यहां पर और यहां पर देखिए एकदम हलका सा difference कर रहा हूं मैं यहां पर adjustment में फिर से मैं यहां पर आता हूं जैसे मैंने channel mixer यहां पर मैं color look up में भी आके मैं दिखा आता हूं आपको color look up क्या करता है तो color look up में यहां पर 3D लट दिये हुए तो मैं जैसे जैसे उस पर गुमाते जाता हूं और मैं यहां पर यह कर रहा हूं तो आपको अलग-अलग effect दिखाए देते हैं अभी का जो जो trending चर रहा है बराबर यानि थोड़ा सा softy look आता है वह आप कर सकते हो यहां पर देखिए एंड में करना है लेकिन ध्यान में रखना है आपको एंड में करना है अभी इंस्टाग्राम पर यह trend चर रहा है काफी अच्छी तरह से तो इस तरीके से आप इसको डाल सकते हैं तो यहां तक बात समझ में आई रहेगी इसके बात क्या कर डाउनलोड कर सकते हैं यह देखिए यहां पर काफी अलग-अलग एफेक्ट आपको दिखाई दे रहे हैं उसमें से जो भी चाहिए वह एफेक्ट आप चूज कर लीजे मुझे जो पसंद आता है वह मैं चूज करूंगा यह देखिए यहां पर enhance vivid जैसा आया तो यह जहां पर आपको पसंद आता है वहां पर आप रख सकते हो मुझे यह वाला इफेक्ट ज्यादा पसंद है तो मैं ड्रॉप ब्लूज ड्रॉट 3DL और यह सब रेडिमेड दी हुई है यहां पर देख सकते हो यहां पर पूरी दी हुई है तो जहां पर भी चाहिए वहां पर अभी एक ही यह है मुझे यहां पर क्या करना है ब्लैक डालना है तो मैं क्या करता हूँ और मैं यहां पर डी करके डिफॉल्ट कलर लेता हूं और मैं इरेजर लेता हूं इरेजर को देखना है हाड़नेश कितना है है जुरो रखना जरूरी है और मैं इसको देखे मैंने यहां से वह erase कर दिया बड़ा बड़े soft यह अहां तक समझा फिर control T किया और मैं इसको बड़ा कर रहा हूं फिर देखिए क्या हो रहा है तो यह अगर आपको समझ में आ रहा है तो मैंने इसको जितना चाहिए उतना यह कर दिया लेकिन मुझे ऐसा नहीं चाहिए तो मैं क्या करता हूं मैं फिर से इसमें all backspace दबाता हूं और मैं एक हलका सा spot डालता हूं तो इससे क्या होता है वह भी उसका वीडियो भी मैंने डालाया और इसको बड़ा कर रहा हूं अभी तो विगनीट डालने के अलग-अलग तरीके हैं किस तरीके से भी डाल सकते हैंinta इसमेंसे एक तरीका आ हैप को दिखा दिया कि इसको जूम करके आप यह चीज कर सक्तेगा हों यहां पर देखलाई एक तरीका है दुसरी चीज है कि मैं यह डिलीट करके मैं camera raw में भी दिखा देता हूं कि filter में जाके camera raw filter इसके भी काफी वीडियो मैंने डाले हुए हैं कि यह किस तरीके से अच्छा कर सकते हूं मैं फिर इसे यहां Alt Ctrl Shift E दबाता हूं फिल्टर में जाके camera raw filter में आता हूं और यहां पर जो effects है वहां पर आपने विगनेटिंग देखी रहेगी यहां पर हलका सा विगनेट मैं दे सकता हूं आपको पता चला रहेगा हलका सा विगनेट दिया है और यह इस तरीके से हमारी image ready हो गई तो आप दोस्तों आपको यह चीजे समझ में आनी जरूरी है आप इ यह तो मैंने एक ही variation दिखाया आप चाहिए उतने variation कर सकते हो यानि यह initial photo था उसको मैंने इस तरीके से बना दिया तो काफी बढ़िया तरीके से आप यह चीजे कर सकते हो मैं इसको close कर देता हूं और यह जैसे मैंने बताया कि काफी अलग-अलग तरीके से आप चीज कर सकत है तो दोस्तों आपको यह चीज जो मैं अभी cutting के बारे में बताओ ओके आकाश शेगाव कर वो रहे हैं ठीक है मैं इसमें cutting के बारे में भी बोलता हूं आपको cutting, actually cutting जो लोग है काफी तकलिब में होते हैं कि cutting करे तो कैसे करे तो regularly मेरे जो students है काफी students है मुंबई में तो हर एक को मैं paint tool से cutting करने की suggestion देता हूं paint tool से क्या हो जाता है कि जो हम लोग समझा auto का इस्तेमाल करते हैं यानि select subject हो गया फिर जैसा मैंने remove background किया यह तो मैं दिखाने के लिए आपको speedy दिखाने के लिए कर रहा हूं लेकिन अगर आप देखोगे कि किस तरीके से काफी अच्छी तरह से हम लोग कर सकते हैं तो cutting हम अगर आप देखोगे मैं फिर से screen share करता हूं और मैं Photoshop चालोगे अगर मुझे इसको cutting करना है तो मैं क्या करता हूं इसको जूम करता हूं यह जूम क्यूं करना है यह पहले समझ लेते हैं अगर मैंने इसको जूम कर दिया तो यह देखें यहाँ पर पिक्सल दिख रहा है मैं यह टूल लाया और मैंने यहाँ पर एक square निकाला है आपको square दिखाई दे रहा है यह देखें मैंने इससे थोड़ा सा पिछे लेता हूं याने आपको समझने के लिए मैंने polygon lasso tool दिया और मैं यहाँ पर एक square निकार रहा हूं जो भी है यह देखें स्क्वेर दिखाई दे रहा है मैं control minus करता हूं आपको square दिखाई दे रहा है अभी भी दिखाई देता होगा लेकिन मैं जब control zero करता हूं क्या आपको square दिखाई देता है तो इसका answer ना है control d करता हूं तो करते समय यह बताने का जरूत इसके लिए था कि करते समय आपको zoom करके ही करना है तो zoom करने के लिए और स्क्रोलिंग माउस का बटन आप यूज कर सकते हो अभी मुझे कटिंग करनी है तो पेंटूल में आप देखिए मैं पेंटूल दबाए आपको क्या करना है यहां पर रेगुलर शेप होता है शेप से क्या होता है वह पहले समझाता हूं अगर मैं शेप से कटिंग कर अगर तो आपको यहां पर ब्लैक कलर दिखाई देता है तो यह नहीं चाहिए तो क्या करना है मैं इसको आट पर इकर्टक करते हूं यह देखिए आभी,,, ह्याई पर आपिंग Spive Selon, यहते हो रेखिए हुए फिर से बैक स्पेंग कर दबाता हूं लेकिन आपको दयान में य यहां पर जो rubber band है, वो हमेशा active होना चाहिए, यानि मेरा cutting है, यहां पर आपको दिखाने के लिए यहां पर किया है, वो कैसे हो रहा है, यह कैसे समझेगा, तो यह line के वज़े से समझेगा, तो यह भी चीज आपको समझ में आई रहेगी, अभी cutting करते समय, अगर हम लोग paint tools का use कर रहे हो, तो आपको क्या धहन में रखना है, वो भी आपको समझना जरूरी है, कि अगर मैं cutting कर रहा हूँ, समझो, यह cutting हम लोग करके, मैं दिखा देता हूँ आपको करके, तो यहां पर अगर मैं कुछ चीज यह देखे, मैंने इसको drag किया है, फ्रावर है, यह देखे, हम लोग बाद में control या alt use करके, उसको set करने का कुशिच करते हैं, लेकिन मैं वही से कुछ कर रहा हूँ, क्या देखे, मेरा perfect ही जा रहा है, क्योंकि मैंने लाखों image काटी है, बराबर है क्या नहीं, क्योंकि मैं काफी सालों से यह काम कर रहा हूँ, तो यह जो चीज है, इस पूरा-सालका-सा अंदर से लेना है, अंदर बोलेगा तो आदा mm नहीं, अज़्चा सा अंदर, नहीं, तो कोई-क्या कर देता है, पूरा उसका sleeves है, ठोटा करते है, तो जरूरी नहीं है, यह देखे, मैं इसको कटिंग कर रहा हूँ, फिर छेँ से देखिए यहां पर क्या करते थोड़ा पीछे जाते हैं और डारेक्ट यहां से यहां आते समय भी काफी तकलिप हो सकती है तो इसके लिए ज्यादा जल्दी नहीं एक कटिंग को मैक्जिमम तीन से चार मिनिट लगने चाहिए इतनी प्रैक्टिस अपनी हुनी चाहिए तो में कटिंग का ही थोड़ा सा पंगा है मैं कैसे कटिंग करता हूं यह समझने के लिए मैने यह पूरा दिखा रहा हूं आज मेरा सेशन भी नहीं था विजय सर का सेशन था लेकिन इसके वज़े से आपके लिए my शेशन ले रहा हूँ क्योंकि नहीं तो नाम खराब होने का चांसेस था ना फिर मैं क्या कर रहा हूँ इसको घुमा रहा हूँ यह देखिए यह जब हम लोग गुमाते हैं तब एक ध्यान में रखना है यहां पर मुझे ज्यादा दिखाई नहीं देता है तो अंदाज से मुझे इसको सेट करना पड़ेगा ना कि परफेक्ट है क्या नहीं फिर से मैं यहां पर आया मैंने इसको अंदाज सेट कर दिया क्य और मैं जूम कितना परसेंट हूँ यह देखिए काफी अगर आप यहां पर देख सकते हो तो मैं 794 परसेंट जूम हो यानि यह तो हमें दिखाई दे रहा है पार्टी को तो बिल्कुल नहीं दिखाई देगा और मैं यहां से यह कर रहा हूं अभी देखिए मैं इसको जूम बिल्कुल बाल को हाथ नहीं लगाऊंगा मैं वह तो आइटोमेटिक अपने पास उसके लिए अलग टूल है तो मैं इसको छोड़ दूंगा मैं इसके नजदिक से ले रहा हूं मुझे यह तो करना है फिर से मैं ने जूम किया काफी जूम करना पड़ता है अगर अच्छा कटिंग करना हो तो करना है यह तो अगर आप देख सकते हो काफी जूम करके मैं कर रहा हूं इसके लिए आपको यहने मैं मेरे एक्सपिरियंस के हिसाब से कटिंग कर रहा हूं यहां पर बाल उनके बाल है तो मैं वह बाल नहीं चाहिए वहां पर छोड़ दे रहा हूं यह देखिए और मैं इसके अंदर से गया और फिर यह बाहर से मुझे बाली नहीं कटने है ना? तो यह देखें यहां पर फास हो गया सब चीजे तो यह रीदम जो है वो आपको मिलने काफी जरूरी है और यह क्या कर रही है यह लाइन मुझे डायरेक्शन बता रही है कि भाई तू नीचे जा रहा है नीचे जा थोड़ा तेड़ा करना है तो तेड़ा तेड़ा कर देखिए अभी यहां से मैं यहां पर आया है देखिए परफेक्ट बन गया मैं यहां पर टिक किया फिर मैं यह यहां पर स्ट्रेट लाइन पिर यहां से यहां आया यहां पर कोई दिक्कत ही नहीं न और फोड़ा सा अन्दर मैंने जैसा बोला 1 mm 2 mm अंदर लेना है आपको और यहां से देखिए फिर से चलो गया अपना कटिंग तो यह चीज आपको पूरी कटिंग करके दिखा रहा हूं यानि आपको वह चीज समझ में आएं, काफी अच्छी तरों से, यहाँ पर उनके हील्स है, यह देखिए, यहाँ पर यह जो हाफ सरकल है, वैसे मैंने, यहाँ वाल है, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ जो हाँ, यहाँ पर यहाँ आवगा पर फिंदान से, जितना बारिक के इसे आप ये करोगे ना उतना अच्छा रिजल्ट आपको एंड में मिलेगा कि अजया बारिक के इसे आपको एंड में मिलेगा रिजल्ट आपको एंड में मिलेगा करोगे पिसे आपको एंड मिलेगा रिए झाल झाल देखें ये डिरेक्शन है ना वो दिखाता है कि कीधर करना है कैसे करना है वो समझ में हाना जरूरी है एक बार आपको ये टेकनिक आ गई तो अभी मैंने मेरा स्पीड फिफ्टी नहीं ज्यादा परसेंट रेडिस किया है आपको समझने के लिए झाल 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 ये देखें ये इसका स्कर्ट है वो समझना जरूरी है कि कहां से कैसे कट करें नहीं तो वो एक अलग तकलिप होगी झाल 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 ये रिदम मिलना काफी जरूरी है अगर वह रिदम मिलाना तो फिर आपको कटिंग में कोई दिक्कती नहीं आती कभी अभी बोलेंगे इतना तकलिप करके एक इमेज कट करेंगे तो इसमें पैसा तो कम मिलता है लेकिन ये फन है ये एक्चुली देखा जाएगा आप जब तक वह प्रॉपरली नहीं करेंगे आपको जब तक वह प्रॉपरली मदा नहीं आएगे उसकी तब तक वह करके कुछ मतलब नहीं है ना तो इसके लिए वह एक्दम पर्फेक्ट करना जरूरी है प्रॉपरली नहीं है कि यह जो रिदम है देखिए मैं यहां पर किया मुझे यहां आना है मैं यहां से देखिए यहां पर जा सकता हूं यह जो रिदम है वह पकड़ना पहला समझ में आ गया उसके बाद काफी अच्छी दरसे आप कटिंग कर सकते हो यह जिन्होंने क्वेस्चन पुछा है उनको समझ में आ रहा है ऐसा मैं सोच रहा हूं क्योंकि कटिंग सिखाते समय मैं यह बच्चों को पांच-पांच फोटो हर दिन कट करने को लाता हूं और तकरिबन दो महिने का प्रोग्राम रहता है तो आप सोच सकते हो कितनी कटिं अब ही तो मुझे कटिंग नहीं करने पड़ती है अभी तो बच्चे लोग ही करते हैं लेकिन वह पहले जमाने में मुझे ही करने पड़ती थी ना यह पेंटूल का मैंने इसका भी ट्यूटोरियल डाला है आउट याने पेंटूल का वापर कैसे करे तो वह हिसाब में अग उसमें भी आपको कटिंग कैसे करना है उसका उसके वीडियो काफी वीडियो मैंने डाले हुए है तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से आप हुल आप और यहां पर कंप्प्लीट होते समय है देखे राउं डिखाए कर दिखाए गा मैंजे मैं आया उठे राउं डिखाए दएक था ंट सब्दूब måste श्रेण करता हो मैं होने से चंक्रूल ंब ता आप देख सकते हो मैं अगर बैग्राउंड खोल देता हूं तो यह कटिंग किस तरीके से हुई है अगर मैं जूम करके देखू तो आपको बिल्कूल ही कहां पर दिक्कत नहीं आएगे सॉरी कितनी फाइन कटिंग हुई है तो मैं थोड़ा सा स्टॉप शेरिंग करता हूं तो दोस्तों आपको यह कटिंग करना कटिंग का जो सॉफ्ट्वेर आया है बंजी बै पूछ रहा है कितना रियक्टिव है सर एक्चुली देखिए किसी भी सॉफ्ट्वेर में अभी तक मुझे से नहीं पता लेकिन काफी सॉफ्ट्वेर तो मैं भी यूज़ कर सका हूं आरे यह तो बहुत जबर्दस है इसमें यह होता है मैं भी परिश्यस करता हूं लेकिन एक्चुली क्या है कि उसकी मज़ा जो है वो मैन्यूल कटिंग में ही है तो कटिंग करते समय वह जो रिदम ह है जिस तरीके से वह मैं घुमा रहाता है यानि यह यहां पर घुमने के बाद यहां पर घुमेगा यह रिदम आपके दिमाग में आई यानि उसको मैं ड्रैक करता था इसके लिए मैंने इतना टाइम लिया क्योंकि अगर वह ड्रैक कैसे करना है वह आपको समझ में आ गया तो आपका यहने कटिंग काफी अच्छा होगा एर कटिंग के लिए तो 100 solutions है एर कटिंग के लिए 100 solutions है बहुत जन बोलते ने मुझे बाल बाल अलग दिखने चाहिए तो उसके लिए Photoshop ने काफी अच्छी चीज की है देखे मैंने अभी यहाँ पर यह जो कटिंग है इस पर मैं मैं कंट्रोल दबा के क्लिक करता हूँ और मैं किसी भी selection टूल पर आता हूँ यह देखे मैंने किसी भी selection टूल पर आ गया और मैं यहाँ पर दबाए select and mask ब्राबर है यह काफी important है आपको समझने के लिए और इसमें से first tool नहीं लेना है क्या है quick selection tool नहीं refine age जैसे मैंने last time बता था वैसे ही यह जो circle का center है वो कभी भी इसके अंदर नहीं जाना चाहिए यह समझो बाल के अंदर गया तो आपनी तो यहने बढ़िया चीज नहीं होगी तो मैं क्या करता हूँ इसको बाहर से गुमा रहा हूँ यह देखे बाहर से गुमा रहा हूँ दिख रहे आपको और समझो कहां पर नहीं हो रहा है फिर से दूबारा गुमा रहा हूँ तो यह रिफाइन एज काफी बढ़िया तूल दिया हूआ है और काफी अच्छी तरह से हम लोग इसको set कर सकते हैं यहां पर देखे यहां पर भी जहां जहां था मैं वहां पर गुमा रहा हूँ तो तरीके से cutting होते जा रही है देखे हैं तो यह रिफाइने समझना आपके लिए important है यहां पर मैंने थोड़ा सा अंदर किया था तो यह बहुत समझना जरूरी है वह center बाल के अंदर ना जाए अगर यह समझो यहां से बाल के अंदर वह बाल ही काट डालेगा पुरा तो यह सम लगे यहां वहाँ उसको घुमा रहा हूं आप देख सकते हो यहां पर इसकी size माई चेंज कर सकता हूं है यहां से bracket की से मैं i cesc payments कर सकता हूं उसमौ्ण यहां जहाए लग रहा है इसके अंदर एसके अंदर और और मैं आंट घृत वाइंग हो दिआ है और से अर्म लोग में में एकदम प्रॉपर कटिंग की जरौत नहीं होती है या प्रिवेडिंग में भी नहीं होती है क्योंकि हम लोग इमेज पीछे रख देते हैं और मैं यहां पर नीचे आके हमेशा न्यू लेयर विट लेयर मास करता हूं और ओके दबाता हूं आप देख सकते हो यहां पर देना है इसका हाड़नेस मैं अराउंड 50% कर देता हूं और मैं इसको घुमाना चलो कर देता हूं देखे क्या हो रहा है यह निकर रहा है ना भी जहां जहां नहीं चाहिए था वहां से मैं उसको क्लियर कर रहा हूं तो यह करते समय आप एकदम आसान तरीके से इसको हम लोग जिरो करते फिर क्या हो जाता है यह इसके अंदर देखे यह अंदर चला गया तो यह नहीं होना चाहिए इसके लिए हाड़नेस है ना 50% पर लेकर आना है यह भी टीक है ट्रीक है जो कि मैं वन मिनिट में एक्चुली मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है काफी क्यूंव यह इसका प्रोब्लम आपका सॉल हो गया इन है कि मैंन शेरिंग स्ट दालान प्रसाद सक्रिस करेंद स्क्रिस करें से निया सर्थ हम न इस्वा dove-th승 पूर्ट कि ये स्किरिन बंद उन्हों तो तोra अम मेरे सबसें काफी तती आपको इसमें ऑर इनडेफ्थ है तो अब मेरे वीडियो जो है कि हैर के वीडियोज है स्पेसिफिकली मैंने बताया है कि कैसे ओम फोटो वीडियोग्राफी नहीं आपको समझ में नहीं आए एक बार हो हां बोलते हैं नो स्क्रीन बिल्कुल स्क्रीन नहीं था मैं ये पूरा दिखा राता तबी ने ने दिख रही थी सर दिख रही थी ना ओके ओक है तो मेरे हिसाब से कःटिंग का जो वा क्विश्चन था वो पूरा सॉल हो गया रहे पैंटूल से कःटिंग कैसा है शेर स्क्रींrá juicy garden सिर्ण नोटए फीर शेए एक बार में यह टिखानाय का इसको शेरशन कर देता हूं कि मेरे इसको डिलीट कर देता हूँ यहां पर क्लिक करता हूँ यहां पर करो यहां पर आजाता है मैं सिलेक्ट एंड मास्क्राइब करता हूँ इसको पर क्लिक करने के बाद एक मिनिटा इसको पर क्लिक करता हूँ यहां पर डूपलिकेट इमेज है मैं सिलेक्ट एंड मास्क्राइब आता हूँ आप देख सकते हो एक मिनिट यह लेर सिलेक्ट है कि लिए रॉफ कर देता हूँ और सिलेक्ट एंड मास्क्राइब दबाता हूँ इससा क्यूं हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है इसके लिए दिखाई नहीं दे रहा था मैं यहां पर क्या करूंगा मैं इसको जूम करूंगा कंट्रोल प्लस करके और मुझे क्या करना है सेकंड टूल लेना है अभी आपको सबको दिखाई देता होगा और मुझे इसको अंदर नहीं करना है इसको बाहर से ही मुझे इसको बाहर से ही यह करना है इसको अंदर नहीं लाना है यह जो राउन डिख रहा है इसको अंदर से नहीं लाना है तो वह संबालना जरूरी है और बाकी कोई दिक्कत नहीं है इसको फटाफट कर रहा हूं है अगर था Past कर रहा हूं क्या आपको समझ में आए पहले मैं ने यह दिखाया था यह दे के में इसको फटा-फट से तोड़ा बड़ा करके फास्ट कर रहा हूं ओके यह जो भी चीज हो गई टाइम कम है और मैं यहाँ पर नीचे आके न्यू लेयर विट लेयर मास्ट करता हूँ और मैं यहाँ पर ओके दबाता हूँ देखे यह कटिंग हो गई इसके बाद क्या करने को बोला था हूँ मैंने ब्रस लेना है मिक्शुर करना है ब्लैक उपर होना चाहिए और इसके हाड़नेस 50% करना है और इस तरीके से आप उसको एरेस कर सकते हो एकदम आसान तरीके से तो आपको एकदम यह मैंने इतना फास बताए है उसके वज़े से आपको समझा नहीं रहेगा लेकिन काफी आसान तरीके से आप इसको रिमूव कर सकते देखे पूरा एकदम कटिंग पर्फेक्ट होगी तो दोस्तों यह पोर्शन आपको समझा रहेगा हाँ मैंने अभी डाला है इमेज क्रेशन उसके लिए मैंने वो वीडियो यह फीर से बता है क्योंकि एक्शली मुझे पता नहीं चलता स्क्रीन शेयर हो रही है या नहीं मैं उतना नेट से भी नहीं हो दूसरी चीज आपको यह पूरा जो सेशन है मुझे लगता है विजय गवई सर का हमको मैं रहा देख रहा था अभी पांच बचकर पांच मिनिट है तो सर मेरे इसाब से होस्पिटल में है कुछ दिक्कते हैं वहाँ पर इसलिए यह सेशन मुझे लेना पड़ा वह बोले थे आदा पावना घंटे में आऊँगा लेकिन वह नहीं आ सके अगर कुछ क्वेस्चन है फोटोशॉप के बारे में जैसे आपने इसके बारे में बोला था तो कोई क्वेस्चन है तो आप मुझे पूश सकते हो तो मुझे इतना आता है उतने हमें बताने के कोशिट जरूड करूंगा तो Photoshop का कोई question है कोई चीज आपको पता नहीं है या आपको जैसा मैंने Pre-waiting के लिए कैसा दिखाया कि मैंने मुझे तो पता ही निए था कि मैं आज hält करनें में क्लावूड से मैंने दोतीनिंऊ उडन्स अच्छिया वेब शीरिज के लिए शूट किया था तो रही कर expert है पुनिया मी्सिवीश का था गड़ता तो किसको कुछ क्वेस्टन है तो आप पूछ सकते हो स्क्रीन किया था मैं स्क्रीन शेयर करता हूं बिल्कुल संदीब जी मैं स्क्रीन शेयर करता हूं अभी दिखाई दी थी ना सार प्रसाज जी अभी स्क्रीन दिखाई दे रही थे ना हां सर अभी दिख रही थे सर ओके ओके हां बिल्कुल बिल्कुल संदिप जी मैं जबी सिखाऊंगा तो हाड लाइट जाले असेल तर काय करूशक तो हां ओम फोटोग्राफिय बोर्श रहे हाड लाइट होगी सर अल्बम डिजाइन समनात कोड़े पुछ ले सर अल्बम डिजाइन करताना बैगराउंड कसे चॉइस करें चे संगा ओके तेपन संग तो हाड लाइट जाले असेल तर काय करूशक तो आता हाड लाइट चा फोटो माजा कड़े इते नहीं है आपन ना काय करूआ हम लोग क् चारक्राइट आपने novसर सक्काइब कसे अग्राइट अमेर्ट क्यों एकुशा क्या श्रक्सद्व प्रेदी को प्लीक om गश्राइट चाहिता है झाय क्या मात्यक्याम लुटिक टन्क पर कंश्रायां जिथिदा ही तर इ tut दो अधक्र तेशिया आएगे आपको हाड लाइट में काम करने के लिए तो भी इसमें एक सोलुशन है फिल्टर में जाके जेपेग में रहेगा तो कितनी हो सकते मुझे भी पता नहीं ऐहां पर हाइलाइट पूरी कम कर सकता हूं फिर मैं यहां फोड़ा कम कर सकता हूं तो दिखें पूरी कर निकली नहींום अगर आप ठीकतर से सब्सक्राइब हे जो चीज इसको क्या करना चाहिए के मैंने मैकजिमम निकालनेकी कौशिच की है लेकिन यह देख आधा है यहां पर जो पैचे से यहां पर अगर आप देखते हो यहां पर जो पैचे से वह बिल्कुल नहीं निकले क्योंकि वह आपर स्क्रीन पूरी जल गई है तो यह टाइम क्या करना चाहिए तो यह टाइम वह फोटो हमें लेना नहीं चाहिए यह पहली बात लेकिन वह काफी important photo है इसे हम लोग समझते स्टॉप शेरिंग करता हूं तो क्या करना है तो इंपोर्टन फोटो है तो उसको मेरा नंबर सर डिस्प्ले कीजिए उसका एक्चुली ना मैं वह क्यों नहीं बता रहा हूं मेरी जो नेक्स्ट तीन चार एपिसोड में मैंने बर्न बर्न जो इमेज होती तो उसका एक वीडियो मैंने बनाया है तो आप वन मिनिट फोटोशॉप देखते रही है मैं डेफिनेटली आपको उसका सोलीशन मिल जाएगा तो एक्चुली रा में रहेगा तो यह पूरा रा कैमेरा रा मंजे का है शुवम गायकवार्ट पुछ रहे है रा कैमेरा दिख भी एक ओल में वीडियो डाला है डिफेंस परसेंट डाटा है तो जैपैक में सिर्फ 20 परसेंट इन्फॉर्मेशन होती है तो आप सोच सकते हो प्लस फाय और माया प्लस फाय प्लस और माइनस फाइवी याने इतनी स्टॉपच के डिफरंस हम लोग इसमें रहा में ले सकते हैं लेकिन फोटोशॉप में मैक्जिमम दो स से तीन स्टॉप का डिफरंस हम लोग कवर कर सकते हैं तो हां सुमनात कोड़े जो बोर रहे हैं सभी बात है कैमेरा आ रहा हूं मंझे कस्ता माल मंझे एक्ष्यली मैं बोलता हूं वह माती का गोला होता है और उससे हम लोग एक जवर्दस मूरती बना सकते थी परफेक्ट है पंकज हैर पुछ रहा है सर फोटोशॉप में जासा आइडी कार्ड तयार करना साथी आक्षन बिल्कुल बिल्कुल आ सकता है कितने भी आप एक एक्षन से कितने भी यह बढ़ियाव चीज बताई आपके यह क्वेस्चन पर मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा पंकज जी कि फोटोशॉप में आइडी कार्ड के एक्षन कैसे की जाती है मेरे चैनल में वह वीडियो है लेकिन मैंने वह पास्पोर साइस का बना है यह टाइम मैं आइडी के लिए बनाता हूं और कुसके कुसके क्वेस्चन है क्या तो पंकज जी मैं जरूर आपके लिए यह वीडियो हमारे चैनल पर बनाऊंगा आइडी बराबर रहें सुमनात तांबेपुर रहें सर लो रिजोलिशन फोटोस कसे कॉलिटी इमेज करू शक्तों यस अभी यह यह भी मेरा मैंने इसका भी एक वीडियो बनाए है जो कि प्रसाज जी मेरे साबसे हो गया किसी के कुछ ग्वेस्टन से हैं कि तो आज आज मैं आप से मघ नाज ज्यी विद्ध कट्टा माल बर भर करना हम कि सभी बराबर हिए मैं सिर्फ हिंद ने बताया है दो अशनतो मरा हटित और कि प्यए करी मेरा नंबर मैं यहां पर डिस्प्लेश करूंगा सर जी नम्बर डाल दीजे पूछ रहे हैं कि अल्बम डिजाइनिंग सॉफ्ट्वेर बेश का हैंड मेड़ बेश कि अभी मैं काफी आल्बम सॉफ्ट्वेर कंपनी के साथ भी काम कर चुका हूं आपका सोमनाजी आपका क्वेस्चन क्या था सोमनाज कोल्डे क्या बोर रहे हैं हाँ वह मैंने क्वेस्चन नहीं पड़ा था सर अल्बम डिजाइनिंग करता ना बैगराउंड कसे चॉइस कराई चे संगा इसके लिए मैंने एक पूरी अल्बम डिजाइनिंग के पूरी यही है तो वहां पर आप देख सकते हो कि अल्बम डिजाइनिंग करते समय बैगराउंड कैसे चॉइस करना है तो भी मैं एक मिनिट के लिए शेयर करना चाहता हूं सोमनाच जी नाराज नहीं होने चाहिए सोमनाच कोलडे जी मैं एक मिनिट के लिए स्क्रीन शेयर करता हूं और मैं बताता हूं कि कैसे करना है तो फोटोशॉप में अगर समझो यह बैगराउंड है यह इमेज है मैंने इसको कट की थी मैंने वह कट कटिंग ठोड़ दी तो एक सेकंड में कटिंग करना बराबर है और मैं कंट्रोल एन लेता हूं और 12 x 36 की इमेज 12 x 36 में यह फोटो उठाके डाल रहा हूं बराबर है एड दी सेम टाइम समझो मुझे और चार फोटो है कंट्रोल ओ करता हूं और मैंने अब भी डाउनलोड किये थे यहां पर एक दो चार अब कुछ हाई नहीं इसलिए मैं फटा-फट से यही डाल देता हूं Ctrl A C W और यहां पर Ctrl V Ctrl A C W Ctrl V Ctrl A C W Ctrl V और इसको भी मैं इसको डिलेट कर देता हूं डिलेट लेबर मास समूंट लेट कर देता हूं लेट लिए लेर मास कंट्रोल असी डवल्यू और इसको बाज में लेता हूं और इसको यह एक समझ के चलते हैं तो यहाँ पर मैं वर फ्राविनेंट कलर कौं सा है प्राविन कलर यानि सबसे ज्यादा कलर कौं सा है तो ग्रीन है definitely green है तो मैं Control B दबाता हूं देखे लिए गर यहां पर मैंजटा तो मैंजटा दिखेगा तिया गेंटा कहा लिकाना यहां पर मैंज्टा यानि मैंठेक है कि तो वह लेता हूं तो देखिए आपको यह परफेक्ट बैगराउंड मिल गई मैं कंट्रोल यू करता हूं और इसका लाइटनेस और कम कर देता हूं यह देखिए काफी बढ़िया बैगराउंड दिखाई दे रही है इसमें मैंने लास्ट टाइम भी बोला था आपको या मेरे सिरीज में रहेगा यह देखिए काफी बढ़िया बैगराउंड दिख रही सैचुरेशन अगर बढ़ाता हूं तो मज़ा नहीं आती है थोड़ा डीप कर दिया तो मज़ा थी मैंने लास्ट टाइम जब बताया था कि यहां पर क्या-क्या चीज़े चाहिए तो लाइन कि यहां पर कीए दर तो विद्ध है दिया थे के मैंने टेक्चर पर गरन चरिंव हैं यह इसको ग्रंजँ आप सिर्फ यह background डालते तो मज़ा नहीं है लेकिन अगर यह background डालते और इसको reverse करते ब्लैक का white करते और इसको white कहां से जाएगा multiply से जाएगा क्या screen से जाएगा तो screen प्याकर लाया मैंने और इसके opacity बिल्कुल थोड़ी सी कम कर दी एकदम हल्की सी रखी तो इसमें एक मज़ा आ गया एक feel आ गया तो दोस्तों यह feel लाने का कोशिच अगर आप हल्बम में करते हो तो आपको मज़ा आएगी otherwise वह मज़ा नही करना है सुमनाज जी मैंने वही तो चीज बताई अभी किया आपका question है album designing के नहीं फिर किसका आपने तो album designing का बताया मैं से फिर एक पुश्च जी आपका question क्या था वो बताईए देखिए sir album designing करता ना background कसे choice कराई चाह संगा अभी आपने यह question पूछा है मैंने तो नहीं बता है और आप अभी बोर रहे हैं background कसे choice करें चाहिए ओके आभी सुमनाज जी एकदम खुश होगे और खुब खुब धन्यवाद बोर रहे थैंक यू तो दोस्तों मेरे इसाफ से और किसी को कल का जो session है वो कफी important है अमोल पाटिल और राहूल पाटिल जी यह जो दो मेंटॉर्स है सिनेमाटोग्राफी पर बोलने वाले तो यह हमारे इसाफ से पहला हमारा session है पूरा यह season 1 और season 2 में शोह जो मेडीया बीटा है वह उसने सिनेमाटोग्राफी का session लिया था अभी जो है नí उसने editing का session लिया था तो अभी जो यह session है यन्यसोह के बाद अभी से सेशन है वह अमोल ऑण राहूल सर का है तो आप जरूर बने रही लिए कल वेडिंग सिनेमाटो के लिए और दोस्तों आपको यह जो सेशन से वह आपको कैसा लगा यह कॉमेंड बॉक्ट में लिखी है आपके कोई भी सजेशन हो तो हमको यह मेरा नंबर है वहाँ पर आप सजेशन दे भी सकते हैं फोन भी कर सकते हैं यह सिर्फ अपनी जो व आपको यह किरिया चानल नेम काया है ओम फोटो वीडियोग्राफिय अरे अभी जो चानल पे वही चानल है न तो जिन्होंने चानल सब्सक्राइब नहीं किया वह तो बोलना जरूरी रहता है वह सब्सक्राइब करें और मजा आ गया मुझे भी यह सेशन देते समये मैं उतन मराठी में ओडनी बोलते हैं वह ऐसे वह सब दिखाने के लिए मजा आता था लेकिन एक्षुले आयम नाट प्रिपेर फर देट सौरी फोर कि आज योगेश गवई सर नहीं आ सके उनका कुछ मेडिकल इसू है तो वह होस्पिटल में है यानि उनका नहीं उनके रिलेटिव का तो आज का जो सेशन रहा जो मैंने नाम अनौंस किया था वह मैं नहीं कर सकता इसके लिए मैं आपसे सौरी बोलता हूं और कल मिलते हैं अमोल और अमोल और रहूल पाटिल सर से सिनेमाटोग्राफिक के पारे में तो बने रही है पंकर जहर आईडी कार्ड डिफिनेटली आईडी कार्ड का तो मैं वीडियो बनाऊंगा ही बनाऊंगा पंकर जी आपके लिए तो जरूर बनाऊंगा उसमें बताऊंगा भी कि पंकर आईडी का ये कॉमेंट आया था इसके लिए मैंने ये आईडी कार्ड के एक्शन बनाई है तो आपको ये फोटो राजेंदर गा वेडिंग इडिशायनिंग प्रीवेडिंग एडिट फिर रीटचिंग रीटचिंग का बेसिंग से शे मैने का है रहे रीटचिंग का जो जुक्ष एक सिर्फ के लिए जो लगती है मैं उसमें सिखाता हूं तो और कुछ किसी के कुछ question है या ऐसा मुझे लग नहीं रहा है तो अब रसाज जी end आपके इससे होना चाहिए आपका जो coinage का है उसके बारे में भी आप बता सकते हो और हम लोग यहां पर end करते हैं